चतिसगर विधान सभा में सोमवार 22 फरवरी से बजट शत्र की शुरुवात होने वाली है और बजट सत्र के दौरान होने वाले कारेकरमों और कारेकलापों को लेकर विधान सभा द्यक्ष डॉक्टर चरंदास महंत ने मीडिया को जानकारी दी प्रैसवारता में विधान सभ अध्यक्ष महंत ने बताया कि सबसे पहले राजपाल के अभी भाषन के साथ सत्र की शुरुवात शुमवार को होगी वहीं दूसरे दिन दिवंगत नेताओ को शद्धांजली दी जाएगी वहीं आगे की कारेकरमों की जानकारी देते हुए उन्होंने बताया कि आदामी ए 26 मार्च तक चलेगी दो और तीन मार्च का बजट पर चर्चा के बाद बजट अनुदान मांगों पर भी चर्चा होगी बता दे कि इस बार विधानसभा में 2300 से अधिक प्रशन लगाए गये हैं 1226 तारांकित और 1088 अतरांकित प्रशन है स्थगन की 24 सूशना है 117 ध्याना कृष्टन सूशना शूने काल के 28 सूशना लगाई गई है 22 फरवरी को मन्नी महामहिम राजपालिरी का विवाशन होगा और उस पर चर्चा होगी 25 और 26 फरवरी को जैसा की समानता विदान सभा के सत्र चलते हैं विदान सभा के पहले दिन राजपाल महोदय के वाशन के बाद समाप्त हो जाती है